Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम princess cut belt blouse की कटिंग और stitching करेंगे। विथ इसमें हम पफ स्लीव्स भी क्रिएट करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लाइनिंग अस्सी सेंटीमीटर लिया है और मेन फैब्रिक वन मीटर लिया है। तो इसकी जो पहले मार्किंग है वो हम पहले लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। तो Blouse की जो टोटल लेंथ है वो हमें रखनी है थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, डेढ़ इंच इसमें प्लस कर देना है। तो हम यहाँ पर फिफ्टीन इंच ले रहे हैं और यहाँ पर शोल्डर ले लेना है हमको five point five inch. Armhole ले रहे हैं हम five point seven five inch, seventy five inch. Chest का फोर्थ पार्ट आएगा थर्टी फाइव का फोर्थ पार्ट eight point seventy five inch और मार्जिन के लिए हमको ऐड कर लेना है टू पॉइंट फाइव इंच। वेस्ट का फोर्थ पार्ट सेवन इंच और हमने यहाँ पे two point five inch margin के लिए और टू पॉइंट फाइव इंच ही टक्स के लिए लिया है। और जो हमारा वेस्ट है उसकी फोर्थ वेस्ट जो है ट्वेंटी एट है उसका फोर्थ पार्ट सेवन इंच लिया है। वन इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। अब हमारी जो लोअर चेस्ट है उसकी जो मार्किंग है, जो यानी कि फिटिंग है उसकी, वो हम थर्टीन इंच पे आई है। हाफ इंच इसमें प्लस करके मार्किंग कर लेनी है, तो थर्टीन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। यहाँ से वन इंच पर बेल्ट का शेप दे देना है। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच पर। टक्स पॉइंट जो है वो आएगा हमारा टेन इंच पर। नीचे की साइड भी मार्किंग कर ली है थ्री पॉइंट फाइव इंच की, इस तरीके से शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू पॉइंट फाइव इंच की रखेंगे और इस टाइप से शेप देना है। अब दोनों टक्स को मेज़र कर लेना है और यहाँ पर इस तरह से जो एक्स्ट्रा हो रहा है उसकी मार्किंग कर देनी है और यहाँ से लाइन को ड्रॉ कर देना है। इसको हम कट करेंगे। तो फ्रेंड्स, और भी अगर डिज़ाइन आपको Blouse की डिज़ाइन देखनी है तो चैनल पे काफ़ी सारी वीडियो अपलोड है, आप उन्हें देखकर कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। अब देखिए हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे तो पहले हाफ इंच की मार्किंग कर देनी है। इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच रख लेनी है। यहाँ पर शोल्डर लेंगे हम फाइव पॉइंट फाइव इंच, आर्मोल लेंगे फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच।
चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा eight point seventy five inch, two inch margin के लिए। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है ट्वेंटी एट का fourth part seven inch, two inch margin, one inch back tucks के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ कर देना है। वन इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। इसको भी हमें कट कर लेना है। तो फ्रंट और बैक पार्ट दोनों की कटिंग हो गई है। अब हम इसे मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। अब जो बेल्ट है वो हम एक बार और कट करेंगे क्योंकि उसमें हमें मार्जिन ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर जो हमने टक्स के लिए था वो तो हमें माइनस कर देना है यहाँ पर, और मैंने ऊपर नीचे दोनों साइड से हाफ हाफ इंच रखा है। और अब हम इनकी कटिंग मेन फैब्रिक पर करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा बैक वाला पार्ट है, बट इसको हम यहाँ से हटाएंगे क्योंकि ये हम ओपन साइड पर रखेंगे तभी हमारी पफ स्लीव्स निकल पाएगी। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस टाइप से हमें फ्रंट वाला जो पार्ट है उसको इस तरीके से कट करेंगे और इसे हम किसी भी तरीके से रख सकते हैं क्योंकि जो डिज़ाइन है हमारी वो दोनों साइड पर ही है, सेम डिज़ाइन है। यहाँ पे हल्की सी गोलाई देनी है। अब बैक वाले पार्ट को यहाँ पर रखना है और इसको भी कट कर देना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है और अब हमें यहाँ पे बेल्ट को कट कर लेना है। तो बेल्ट में सेंटर में जॉइंट नहीं आना चाहिए, तो हमें इसे बंद वाले भाग के साइड पर कट करना है। तो बेल्ट भी हमारा कट हो गया। अब हमें पफ स्लीव्स को कट करना है। तो देखिए यहाँ पर इसका जो फैब्रिक है ये अगर, अगर देखिए यहाँ पर हम इस टाइप से प्लेट्स डालेंगे, ये देखिए तो ये उठेगी। इस टाइप से प्लेट्स डालेंगे तो ये पूरी थोड़ी थोड़ी सी पैक टाइप की रहेगी, ज़्यादा उठेगी नहीं, फूलेगी नहीं। तो हमें ज़्यादा फूलने वाली नहीं बनानी है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से फोल्ड करके कट करना होगा।
तो जितनी भी आपको स्लीव्स की लेंथ रखनी है, उसमें से बेल्ट आपको माइनस कर देना है। तो मुझे यहाँ पर टोटल लेंथ 9.5 इंच की रखनी थी। मैंने यहाँ पर जो अपर लेंथ है वो सेवन इंच रखेंगे और वन इंच इसमें मार्जिन ऐड कर लिया है। 2.5 इंच का हम इसमें नीचे के साइड बेल्ट लगाएँगे, ठीक है? तो यहाँ पर हमारा ये और फैब्रिक बच गया है तो हम इसको भी यहाँ पर आ, कट कर लेंगे क्योंकि स्लीव्स पफ स्लीव्स में हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक चाहिए होता है। तो देखिए हमने यहाँ पर स्लीव्स को भी कट कर लिया है। तो सभी कटिंग हमारी हो गई है। बेल्ट हमें two point three point five inch का कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर नीचे के साइड पर डिज़ाइन बनी हुई है तो वो डिज़ाइन को ही ध्यान में रखकर हमें यहाँ पर वो डिज़ाइन बनानी है। तो देखिए जो फैब्रिक है उसमें वी डब्ल्यू टाइप की इस टाइप से डिज़ाइन बनी हुई है तो वही डिज़ाइन सेम हमको यहाँ पर स्टिच करके फिर हम उसको कट करेंगे ताकि ये जो डिज़ाइन बनेगी वो कट वर्क टाइप की हो जाएगी, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर दिखेगी। तो अगर आपके पास भी इस टाइप का फैब्रिक हो तो आप इस टाइप से डिज़ाइन बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो कट करना है। पलट लिया है तो इस टाइप से डिज़ाइन बन गई है। अब हम यहाँ पर नेक को कट करेंगे। पिनअप करना है। टक्स की जो विड्थ रखेंगे वो 2.5 इंच की रखेंगे। नेक की लेंथ हम सेवन इंच रखेंगे। यहाँ पर इस टाइप से शेप देना है। इसको कट करेंगे। इसको स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद हमें यहाँ पर क्रॉस में पट्टी कट करनी है लाइनिंग फैब्रिक की। डबल करते हुए नेक पर हम स्टिच करेंगे। कट लगाना है पूरे ही नेक पर। यहाँ पे फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। यहाँ पर एक कट लगाएँगे हल्का सा। तो देखिए इसे यहाँ पर लगाने के लिए हम, यहाँ पर लगाने के लिए हम धागे वाली पाइपिंग यूज़ कर रहे हैं, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इसको देख सकते हैं। और इस टाइप से हमको पाइपिंग लगा देनी है। यहाँ पर कॉर्नर पर हमें कट करके लगाना है इसको। यहाँ पर एक दो कट लगा देंगे और इस पर आयरन करेंगे ना तो नेक हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए नेक को हमने सेट कर लिया। अब प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। ये देखिए इस टाइप से। अभी यहाँ पर बेल्ट को स्टिच करेंगे तो सेंटर पर मिलाते हुए इस तरीके से हमको स्टिच करना है। ये देखिए हाफ इंच का आर्मोल के साइड पर गोलाई दे देनी है। और देखिए यहाँ पर भी हमें जो कट वर्क हमने बनाया था फ्रंट बेल्ट में, सेम यहाँ पर भी हमें लगा बना देना है। तो सेम वैसे ही बनाएँगे जैसे कि हमने बेल्ट में बनाया था। यहाँ पे कट लगा देना है, इसको पलट देना है। ये देखिए इस तरह से इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है और इस पर भी हम एक बार आयरन करेंगे।
तो देखिए हमने इसको स्टिच कर दिया नीचे के साइड से और साइड से। अब इसको दोनों साइड बराबर रखना है, जो भी एक्स्ट्रा हो इसका उसको हम कट कर देंगे। अब यहाँ पे इसकी जो विड्थ वो 2.5 इंच रखी, लेंथ हमने इसकी 10 इंच रखी है। एक बॉक्स बनाना है, इसमें नेक को ड्रॉ करना है। ये देखिए इस टाइप से शेप देना है। नीचे के साइड से थ्री इंच पे मार्किंग करते हुए शेप दिया है और इसको हम कट करेंगे। नेक को स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें पाइपिंग लगानी है, तो पाइपिंग हम सिंगल फुट से लगा रहे हैं। सेम इसी में भी इस तरीके से ही पाइपिंग लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने पाइपिंग को लगा दिया है। कट लगा देना है और अंदर के साइड इसको फोल्ड कर देना है। इसको यहाँ से हम स्टिच कर देंगे। इसको इस तरह से जॉइन कर देना है। अब यहाँ पर हम हुक की पट्टी लगाएंगे, तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच करना है। अंदर के साइड इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो हुक की पट्टी हमारी कंप्लीट हो गई है। और अभी हमें आई की पट्टी लगानी है, तो इसको विड्थ में हमने थ्री इंच रखना है और ऊपर नीचे दोनों साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे।
ये देखिए इस तरह से। अब देखिए ये हमारी स्लीव्स है, स्लीव्स की जो टोटल लेंथ है वो हमारी 18 इंच की है और विड्थ इसकी 8 इंच की, जो लेंथ इसकी 8 इंच रखी है, विड्थ हमने इसकी 18 इंच रखी है, 18 का डबल है ये, ठीक है। 9.5 इंच पे मार्किंग की और 3.5 इंच पर स्लीव्स को डाउन कर देना है। इसको कट करेंगे। यहाँ पर हम 4.5 इंच पे मार्किंग करते हुए कट लगा देना है। और अब इसमें हम प्लेट्स डालेंगे तो 4.5 इंच जब मार्किंग की वहाँ पे हमें इसे प्लेन ही रखना है, बाकी जितना भी फैब्रिक है उसमें प्लेट्स डालनी है। दोनों साइड प्लेट्स डालनी है और अपोजिट प्लेट्स डालेंगे नीचे के साइड की। ये देखिए इस टाइप से। अब हमें यहाँ पर इसमें जो हमारा बेल्ट था उसमें हमें इस तरह से कट वर्क की डिज़ाइन बना ली है और डिज़ाइन के बाद हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से फोल्ड कर देना है या फिर आप पूरा इसमें लाइनिंग भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप से हमें लाइनिंग भी यूज़ करना है इसमें। और अब ऊपर के साइड पर हम पाइपिंग लगाएंगे। ये देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद स्लीव्स में इसको अटैच कर देना है। ये देखिए तो स्लीव्स भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमें शोल्डर को स्टिच करना है। शोल्डर को स्टिच करने के बाद हमें स्लीव्स को अटैच करना है, तो सेंटर पर रखकर स्लीव्स को हम स्टिच करेंगे।
दोनों साइड से स्लीव्स को स्टिच कर देना है। ये देखिए, सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से इसको स्टिच करेंगे। अब यहाँ पे सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है 8.5 इंच। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट 7 इंच लेना है। दोनों मार्किंग को मिलानी है। स्लीव्स राउंड का हाफ ले लेना है 5.5 इंच। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे Blouse का फाइनल लुक। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.